Hello friends, GAVRAN TADKA recipes में मैं वर्षा येवले आप सबका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। तो आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने चावल की खीर बनाई है और देखने में कितनी मस्त दिख रही है, कितनी क्रीमी गाढ़ी और टेक्सचर तो कितना मस्त आया है और देखते ही खाने का मन हो रहा है। चले तो फिर ये मज़ेदार चावल की खीर की रेसिपी देखते हैं। तो ना यहाँ पे मैंने कढ़ाई रख दी है। कढ़ाई में सबसे पहले हम दूध डालेंगे। यहाँ कढ़ाई में हम एक लीटर दूध डालने वाले हैं। आपको खीर कितनी बनानी है उसके हिसाब से दूध का इस्तेमाल कर लीजिएगा। और एक लीटर दूध में मैं यहाँ पे मीडियम साइज़ की आधा कटोरी चावल डालने वाली हूँ। ये मैंने इंडिया गेट बासमती टुकड़ा चावल लिए हैं, इजीली मार्केट में मिल जाते हैं। अगर आपके पास जो खीर बनाने वाले चावल रहते हैं ना छोटे-छोटे, वो हो तो और भी बढ़िया बात, उससे बहुत मस्त खीर बनती है और इस चावल से भी बहुत मस्त खीर बनती है। तो यहाँ पे चावल को मैंने एक घंटा भिगा कर लिया है। आपके हिसाब से आप चावल को भिगा लीजिए, आधा घंटा बीस मिनट पर चावल को खीर में डालने के लिए भिगाना बहुत ज़रूरी है और चावल को भिगा कर ही लेना चाहिए। तो जल्दी से ये चावल दूध के साथ पक जाते हैं। यहाँ पे मैंने चार पाँच चम्मच चिरौंजी डाली है और उसी के साथ मैंने दो तीन हर हरी इलायची तोड़ के डाली है। अगर आप यहाँ पे खड़ी इलायची का इस्तेमाल नहीं करना चाहते तो आप इलायची पाउडर भी डाल सकते हैं, लेकिन इलायची पाउडर आखिरी में डाल दीजिएगा। यहाँ पे मैंने खड़ी खड़ी इलायची तोड़ के डाली है, इसलिए मैंने पहले ही डाल दी है। तो वो उसका छिलका होता है ना, उसकी खुशबू बहुत मस्त आती है खीर में। तो हमारे घर में इसी तरह से इलायची को खीर में डाला ही जाता है। तो यहाँ पे ना हमें दूध और चावल अच्छे से बीस पच्चीस मिनट मीडियम गैस के ऊपर उबाल कर लेने हैं। उसमें से चावल भी हमें पका कर लेने हैं। पूरी तरह से हमारा चावल पकना चाहिए और दूध भी हमारा गाढ़ा होना चाहिए। तो उस प्रोसेस में हमें पूरा बीस पच्चीस मिनट लगने वाला है। तो गैस को मीडियम करके हमें ये चीज़ करती रहनी है। अगर आपको दूसरा काम करना है तो गैस को पूरी तरह से कम कर दीजिए और बीच बीच में आके चलाते रहिए, लेकिन उस टाइम में आपको थोड़ा वक्त ज़्यादा लगेगा। तो यहाँ पे मैंने ये खीर पूरी तरह से बीस पच्चीस minute low to medium gas के ऊपर उबाल ली है। तो आप देख सकते हो कितनी बढ़िया तरीके से यहाँ पे ये खीर हमारी तैयार हो चुकी है। तो यहाँ पे ना हमारे जो दूध में डाले हुए चावल थे, चावल भी बहुत बढ़िया तरीके से पक चुके हैं। देखिए बहुत ही मस्त, और दूध भी हमारा पूरी तरह से गाढ़ा हो चुका है। अब ये जो हमारी खीर है पूरी तरह से क्रीमी और गाढ़ी तैयार हो चुकी है। अब इसमें आगे के चीज़ें डाल देंगे। तो इसमें हमें डालनी है शुगर। यहाँ पे शुगर ना आप आपके हिसाब से इस्तेमाल कीजिए, आप मीठा कितना खाते हैं उसके हिसाब से। और चावल की खीर में शुगर आखिरी में ही डाली जाती है।
पहले डालेंगे चावल के साथ तो वो चावल दूध के साथ अच्छे से पकते नहीं है और खीर अच्छे से गाढ़ी नहीं हो पाती है। तो आखिरी में हम इसमें डालेंगे शक्कर, उसी के साथ डाला है एक चम्मच घी और ऊपर से डाले हैं थोड़े से ड्राई फ्रूट। अगर आप खीर में घी नहीं पसंद करते तो मत डालें, लेकिन घी डालने से बहुत ही मस्त लगती है। और यहाँ पे मैंने थोड़ा सा दूध में केसर भिगा कर रखा था, तो बस थोड़ा सा यहाँ पे खीर में मैंने केसर वाला दूध डाल दिया है। और अब बस इसको पाँच मिनट हमें अच्छे से उबाल कर ले लेना है। तो आप देख सकते हो बहुत ही मस्त तरीके से यहाँ पे ये खीर हमारी उबल चुकी है। तो यहाँ पे इसी तरह से मैंने पूरे पाँच मिनट यहाँ पे खीर को उबाल लिया है। और यहाँ पे ये हमारी क्रीमी गाढ़ी और बहुत ही टेस्टी मज़ेदार खीर खाने के लिए तैयार हो चुकी है। इस तो यहाँ पे ये खीर हमने कढ़ाई में बनाकर तैयार की है, लेकिन आप देख सकते हो कितनी मस्त यहाँ पे ये खीर बनकर तैयार हो चुकी है। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल पर पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और इस तरह से खीर बनाकर ज़रूर खाइए।